नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? ये ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। आज जो हम लोग बात करने वाले हैं credit card to bank transfer, यानी कि आपके पास किसी बैंक का CREDIT CARD है और आप अपने CREDIT CARD की LIMIT को अपने बैंक के अकाउंट में TRANSFER करना चाहते हैं, लेकिन आप लोग परेशान हो गए हैं बहुत ज़्यादा चार्जेस से कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा चार्जेस लगते हैं, तो इसीलिए आप अपने बैंक अकाउंट में अपने CREDIT CARD की LIMIT को TRANSFER जो है वो नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आज मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपने बैंक के जो अकाउंट में अपने CREDIT CARD की LIMIT को यहाँ पर TRANSFER कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों चार्जेस जो हैं आप लोगों को बिल्कुल मिनिमल, बिल्कुल ही कम जो है वो लगने वाले हैं। बाकी अगर आप ऐप्स की मैं बात करूँ तो उनसे कम आप लोगों को यहाँ पर चार्जेस जो है लगने वाले, बिल्कुल मिनिमल चार्जेस जो हैं वो यहाँ पर आपको लगेंगे। मेरे फ्रेंड आदर्श ने दोस्तों अपने यहाँ पर amazon pay ICICI bank credit card से यहाँ पर उनकी जो CREDIT CARD की LIMIT थी उसको यहाँ पर अपने बैंक के अकाउंट में TRANSFER किया था। पंद्रह हज़ार के अराउंड अपने CREDIT CARD की LIMIT को यहाँ पर TRANSFER किया है। तो आप लोग भी अगर अपनी LIMIT को TRANSFER करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, पूरा यहाँ पर डिटेल में आप लोगों को समझाने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों से पहले बता दूं, अगर वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना आप लोग बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूँ।
शुरू से यहाँ पर आप सभी लोगों ने जो ऐप इस्तेमाल करनी है वो है mobikwik ऐप। आपने इसको ओपन करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, ऐड मनी टू वॉलेट वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद आपने जो भी अमाउंट डालना है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मैं पाँच हज़ार करता हूँ। नीचे अप्लाई कूपन वाला ऑप्शन है, आपने आपने अप्लाई कूपन वाला ऑप्शन पे टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैशबैक ऑफर दिखाई देगा वन परसेंट वाला, आपने यहाँ पर इस पर टैप कर देना है। इसको यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोगों ने अप्लाई जो है वो कर लेना है। यहाँ पर आपको वन परसेंट का सुपर कैश दिखाई दे रहा है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कैशबैक ऑफर हमारा जो है अप्लाई हो चुका है। अप्लाई करने के बाद उसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पाँच हज़ार रुपये के ऊपर हमें यहाँ पर एक सौ अट्ठारह रुपये की कन्वेंस फ़ी लग रही है। अब आप लोग बोलेंगे एक सौ अट्ठारह रुपये कन्वेंस फ़ी फ्री क्यों लग रही है, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग बैंक अकाउंट में पैसे TRANSFER करते हैं तो एक सौ अट्ठारह रुपये की कन्वेंस फ़ी लगेगी। लेकिन दोस्तों बाकी ऐप्स में अगर आप लोग वॉलेट में पैसे डालते हैं तो वॉलेट से बैंक अकाउंट में पैसे TRANSFER करने पर भी आपसे चार्ज लिया जाता है। यानी कि आप अपने बैंक के अकाउंट में सॉरी जिस भी वॉलेट में ऐड करते हैं उसका चार्जेस, और वॉलेट्स में वॉलेट से आपको अगर किसी भी बैंक में अकाउंट में TRANSFER करना है तो उसके चार्जेस देने पड़ते हैं, तो दो दो बार चार्जेस लगते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही बार चार्ज लगेगा, सिर्फ मनी ऐड करते टाइम। उसके बाद दोस्तों आप लोग इसको वॉलेट में, वॉलेट से बैंक में TRANSFER कीजिए, वॉलेट से आप कहीं भी किसी भी मर्चेंट को इस्तेमाल कर सकते हैं, तो एक ही बार चार्ज लगेगा वॉलेट में आने का। वॉलेट से बैंक में अकाउंट में TRANSFER करने का चार्ज नहीं लगेगा। बाकी अदर जो वॉलेट्स है वहाँ पर आप लोगों को दोस्तों वॉलेट में ऐड करने का, फिर वॉलेट से बैंक में डालने का दो दो बार चार्जेस लगते हैं। लेकिन mobikwik वाले सिर्फ आपसे यहाँ पर एक ही बार चार्जेस जो है ले रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे बेस्ट ऐप है पैसे बैंक में TRANSFER करने के लिए। तो कुछ यहाँ पर सो दोस्तों यहाँ पर कुछ यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा लिमिट ट्रांजेक्शन की कितनी है, पर डे कितनी ट्रांजेक्शन कर सकते हो। TRANSFER limit to normal bank, daily TRANSFER limit यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दो लाख रुपए है। और यहाँ पर मंथली लिमिट दे रखी है, TRANSFER limit to Paytm bank, non registered account. तो पूरी यहाँ पर दोस्तों आप लोग वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा। कुछ लिमिट भी है, बैंक अकाउंट से आप लोग अपने वॉलेट में ऐड करते हैं, वॉलेट से बैंक में डालते हैं, तो यहाँ पर कुछ लिमिट भी सेट की गई है, तो इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो कुछ इस प्रकार से पैसे आप लोग अपने CREDIT CARD से अपने बैंक के अकाउंट में TRANSFER कर सकते हैं, वो भी कम चार्जेस के अंदर। यहाँ पर सिर्फ दोस्तों आप लोगों को एक एक, एक ही बार चार्ज लगाया जाएगा, दूसरी बार चार्ज नहीं लगाया जाएगा। जहाँ पर दोस्तों अदर बैंक्स के अंदर आप लोगों को, अदर वॉलेट्स के अंदर आप लोगों को आपके CREDIT CARD से वॉलेट में लोड करने के पैसे, फिर वॉलेट से आपके बैंक के अकाउंट में पैसे TRANSFER करने पे अलग से चार्ज लगाया जाता है, दो दो बार चार्ज लगाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर mobikwik के ऐप के अंदर आपको सिर्फ एक ही बार चार्ज लगाया जाएगा। और उसको बाद दोस्तों आप लोग चाहे किसी मर्चेंट को पेमेंट कीजिए, अपने बैंक के अकाउंट में डालिए, कहीं भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस जो हैं वो नहीं यहाँ पर दोस्तों देने पड़ेंगे आप सभी लोगों को।
सो दोस्तों आप सभी लोगों ने यहाँ पर देखा कि कैसे आप लोग अपने CREDIT CARD की लिमिट को अपने बैंक के अकाउंट में TRANSFER जो है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को एक छोटी जानकारी और दे दूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे अलग-अलग बैंक्स के INSTANT APPROVAL CREDIT CARDS के लिंक दोस्तों मिल जाएंगे। अगर आप लोगों को भी चाहिए CREDIT CARD इंस्टेंटली, या फिर मुझे TELEGRAM पे फॉलो करना है, मेरे से बात करनी है, मेरे INSTAGRAM आईडी पे आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे से बात करनी है, मेरे व्हाट्सएप चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो वहाँ भी आप लोग मेरे से कॉन्टैक्ट जो है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।